पिश भर के 43 जगों पर कल छटे रोजगार मेले का आयूजन किया गया केंद्रिय मंत्री स्मृतिय एरानी ने कहा है कि कॉंग्रेस नीत यूपीय सरकार के तुलना में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रत ववाली केंद्र सरकार ने 58 फीसद ज्यादा नौकरियां दी है सरकार में जैसे धान मंत्री मोदी ने कहा है अब तक 880,000 से ज़ादा सरकारी नौकरियां भारत सरकार के सौज़न दे से यूपीय सी एसिती के माध्यन से दी गए जो नौकरिया लगी हमारे देश में उसमें यूपीय की कॉंग्रेस ने सरकार का अगर आप आपड़ा देखें तो मोदी जी की सरकार ने 58 परसेंट जादा नौकरियां दे और इसी कारेकरम के तहट कल प्रदेश में 184 यूवाओं को रायपूर के एम्स आउडिटोरियम में आयुजित छटे रोजगार मेले में नियुक्ति पत्र दिये गए सरकारी नियुक्ति पत्र पाकर यूवा भी खुश और उत्साहित नजर आए उन्होंने अपने काम को इमानदारी से करने की बात कही अभी मेरी पोस्टिंग स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अच्टि पियस बरांच कोरबा में हुई है और मैं अपने डूटी अच्छे से करोंगा और मैं वादा करता हूं कि लोगों की अच्छे सेवा करोंगा मैं अलिजिवल हुआ पिछली साल 2022 से मैंने अपनी कॉलेज के दिनों के दरान अपनी त्यारी शुरू कर दी थी समय से दो साल पहले और आज मैं इस मुकाम पे हूँ कि मेरा अपनी महनत से और माबाप के आशिरवाद से सिलेक्शन हो गया हूँ और मैं हमारी यहां सारे ओफिशिल्स का धन्यवाद करना चाहूँगा जिन्यों ने भी ये ग्रेंड फंक्शन और्गनाईस करवाया और हमें नियोकती पत्र सौपा अपॉइंटमेंट लेटर सौपा उनका तहह दिल से शुक्रिया करना चाहूँगा मेरा नम हमाजी शिवानी है और मुझे स्टेट बैंक आफ इंडिया में जूनियर पोस्ट की पत्र पे नौगरी दी गई है निश्यत रूप से नियोकती पत्र पाने वाले युवाओं के लिए ये एक खुशी का मौका है